उधारन देखें एक पद व्यन्जक को δेखने से ऐसा लगता है कि इन में प्रत्तेक में दो दो पद है क्योंकि ये पद धन वर रिंट चिन से अलग हो रहे है किन्तु ऐसा नहीं है यहां 2P धन P बराबर 3P लिखा जा सकता है इस पश्ट है कि 3P एक पद है इसी प्रकार देखें X धन 3 पूरे का वर्ग कोहम X का वर्ग धन 6X धन 9 लिख सकते हैं इसमें 3 पद दिख रहे हैं X रिंड Y पूरे का वर्ग कोहम X का वर्ग रिं 2 गुणित X गुणित Y धन Y का वर्ग लिख सकते हैं इसमें भी 3 पद हैं आपने देखा कि व्यांजकों में हम जो पद बता रहे थे उन व्यांजकों को सरलिक रित करने पर पदों की संख्या बदल गई अता हम कह सकते हैं कि यदि किसी व्यांजक को उसके सरल रूप में लिखना संभव हो तो उसे सरल रूप में लिख कर उसके पदों की संख्या गिनते हैं बहुपद विशेश प्रकार का बिजी व्यांजक कुछ बिजी व्यांजक दिये जा रहे हैं ये सभी व्यांजक बहुपद कहे जाते हैं क्या कोई ऐसी विशेश बात है जो इन सभी में दिखाई पड़ती है कुछ और भी जी व्यांजक देखिए जो बहुपद नहीं है X धन 1 बटे X Y का वर्ग धन Y की घात 1 बटे 2 धन 3 P की घात 3 रिंड 2P धन घनमूल P 3 X की घात रिंएक क्या इन चारों उधारनों में कोई ऐसी बात दिखाई पड़ती है जो पहले उधारनों से अलग है इनके बहुपद नहीं होने का क्या कारण समझा जा सकता है सभी व्यंजकों जो बहुपद हैं और जो बहुपद नहीं हैं कि तुलना कीजिए अपने साथियों और शिक्षक से चर्चा कीजिए कि कब एक व्यंजक बहुपद होता है और कब नहीं आप सम्मवता इस निश्कर्ष पर पहुँच गए होंगे कि जिस बीजी व्यंजक में अक्षर संख्याओं की घातें पूर्ण संख्या है वही बहुपद है करके देखें पहला इन में से कौन से बहुपद है पहला S रिंड तीन दूसरा 5 Y की घात रिंड तीन तीसरा P धन एक बटे पी चौथा A X का वर्ग धन बी माचवा X की घात एक बटे दो धन एक चटवा 5 P का वर्ग धन दो पी धन एक दूसरा 5 नए बहुपद बनाए बहुपद के पद Terms of Polynomials हमें बहुपद के पद गिनना बहुपद के गुणांग पता करना बहुपद की घात पता करना आधी सीखना होगा इनकी हमें आगे आवशक्ता होगी बहुपद X का वर्ग धन तीन एक में दो पद है पहला पद X का वर्ग और दूसरा तीन एक इसी तरह M की घात तीन रिन दो एम का वर्ग धन नो एम धन एक में चार पद है M की घात तीन रिन दो एम का वर्ग 9M और 1 बहुपद 3Y में केवल 1 पद है 3Y पदों की संख्या के आधार पर बहुपद का नाम निर्धारित होता है चुँकि बहुपद 1 बीजी वेंजक है अता इसके पदों को बीजी वेंजकों की तरह ही गिनते हैं उपर दिये गए उधारनों में 3Y एक पदी बहुपद है X का वर्ग धन 3X द्वी पदी बहुपद है M की घात 3 रिंड 2M का वर्ग धन 9M धन 1 चार पदी बहुपद है सोचें एवं चर्चा करें पहला किसी बहुपद में पदों की संख्या कितनी हो सकती है अनन्त या परिमित दूसरा 2P धन P एक पदी है या दो पदी है तीसरा X धन 2 पूरे का वर्ग कितने पद का व्यंजक है करके देखें इन व्यंजकों को पदों के आधार पर चाटिए पहला 9C दूसरा 1 बटे 2 T धन A बटे 2 तीसरा A का वर्ग धन 2AB धन B का वर्ग चौथा P बटे Q 5वा 4X रिंड वाई 6वा 2M धन C 7वा X की घाच 4 धन 3X का वर्ग धन 1